आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ व्रत इस्पेसल लच्छा अलू की रेसिपी आप इस लच्छा अलू को व्रत में खास सकते हैं खास तोर पर व्रत के लिए मैंने आप सी रेसिपी सेयर किया है और इस नमकीन को आप ऐसे भी सामके नहस्ते में या चाय के सब खास सकते ह बहुत ही टेस्टी रेसिपी और बहुत ही इजली बन जाता है एक दम क्रिस्पिल अच्छा बना है यह तो आई देखते हैं कैसे बनती है रेसिपी तो लच्छा अलू बनाने के लिए मैने यहापे हाफ। के ज़िया है और शीप देखते हैं पानी में रखूaking जरुलिया है गप्षा बाडिक लच्छा चाहिए इसली य है तो पहले सारे अलू को पानी में हम भuat करके लेकंगे पत्ले हैं तो यहां पर मैंने आालू को ग्रेट कर लिया है बेंक देख सकता हैं और अब हमलों क्या करेंगे इसे कि दो से तीन पानी वाश करेंगे पहले आप आप लोगों देख सकते हैं पानी कितना ज़्यादा टर्ट मतलब काला पड़ गया है आलू के जितना स्टार चे आलू में वह निकल का आ गया है तो दूसरे बावल में हम लोग साब पानी लेंगे और इसमें सारा लच्छे को अच्छे से निचोड के डालेंगे और यह पानी को हम लोग फैक देंगे आप लोग देख सकते हैं पानी कितना डार्क हो गया है और फिर वापस से क्या करेंगे कि उसी बावल में साब पानी लेंगे और फि कि आदे लच्छे को मैंने लिया और अच्छे से हम लोग निचोड के इसका पानी निकालेंगे और दोनों लच्छों में से वो पानी जो था मैं गंदा वाला उसको निकाल दिया है मैंने और एकदम साफ पानी में मैंने वापस से रख लिया है लच्छे को अब देख सकते हैं हमारा एकदम साफ हो चुका है तीन बार मैंने दो चुका है और यह चौथा बार लिया है मैंने पानी और अब एकदम पानी भी साफ है और आलू भी देख सकते हैं आप लोग कितने साफ दिख रहे हैं कितने क्लीन दिख रहे हैं हमारे लच्छे तो इस बार हम लोग बहुत अ पानी हमारा एकदम साफ है, तो सेम प्रोसेसे इस वाले बाओल के भी लच्छे को हम लोग निचोड़के टावल पर ले लेंगे, देखिए पानी एकदम साफ है और आधा मैंने इस बाओल में रखा है, तो पहले क्या करेंगे कि यह जो मैंने लच्छा लिया है टावल पर, इ इसके बाद हम लोग क्या करेंगे कि इसे आधे से एक घंटे के लिए पंखे की नीचे रख देंगे सुखने के लिए तो पहले टावल मैं अच्छे से पोस्ट देती हूं और यह देखिए मैंने सुखा दिया है पूरे लच्छे को टावल में हलका हलका बस इसमें मुष्टर रह गया है तो एक थाली लेंगे और थाली में अच्छे से रच्छो को फैला देंगे चारो तरफ और फैलाने के बाद हम लोग पंखे की नीचे आधे घंटे या एक घंटे के लिए रख देंगे तक एकदम ड्राइ हो जाए अब धूप में भी से रख सकते हैं 10 मिनट तो यहां पे सारे लच्छो को मैंने पंखे की नीचे रख दिया था लगभग 40 मिनट के लिए और यह अच्छे से सूग आप लोग देख सकते हैं तो अब चलते हैं इने फ्राइ करने तो यहां पहले से कढ़ाई में मैंने ओयल के रखा था वेल जब अच्छा गर्म हो जाएग और टेस्ट खड़ा हो जाएगा बस थोड़ा सा मुंगफली को मेडियम हाई फ्लेम पर हम लोग से लेंगे और यह मुंगफली हमारे फ्राइब हो गया है तो हम लोग निकाल लेंगे सारे मुंगफली को निकाल लेती हूं यहां पर सारे मुंगफली को मैंने निकाल लिया ह देख और लचो को फ्राइ करने अब क्या करेंगे कि गहस को एक दम हाई पे कर देंगे और एक बार में जितना हमारा आलू का लच्छा आप आपएगा कर देंगे राल के हलका से चला देंगे और छोड़ देंगे अब आप लोग देख सकते हैं इसमें बहुत ज्यादा ज्ञाग क्रियेट हो रहा है जैसे जैसे ये थोड़े फ्राई होने लगेंगे हमारे आलू ज्ञाग इनका खतम हो जाएगा और दस मिनिट फ्राई होने के बाद आप लोग देख सकते हैं लच्छे हमारे लगभग तयार है मैंने बीच-बीच में चलाते हुए दस मिनिट तक इन्हें फ्राई किया है और ये देखिए एकदम क्रिस्पी हो गए है तो फटा फट इन्हें हम लोग यह इस्टेनर पर निकाल देएंगे ताकि जो भी एक्स्ट्र वॉईल है निकल जाए और यह हमारे यालू के लच्छे एकदम क्रिस्पी हो गए हैं तो इन्हें रिकार लेते हैं और सेम प्रोसेस से बाकी सारे लच्छे हम लोग मीडियम हाई फ्लेम पे 10 मिनिट तक फ्राई करेंगे तो तैयार हो जाएंगे यहां पर देख सकते कितना अच्छे हमारा लच्छे हई हूए है यहां पर सारे लच्छो otky मैने फ्राई करके ले लिया है और आव हम लोग क्या करेंगे की इसमें ऐड करेंगे जा करेंगेonceो फ्राई क हुए मुन मुंफली को मुंफली मैंने एड़ कर दिया अब इसमें मैं डाल रहे हैं एक छोटी चमच कुटी भी काली मिर्च साथ में डाल देंगे हम लोग आदी छोटी चमच सिंधा नमक चुकी वरत के लिए मैं बना रही हूँ इसलिए सिंधा नमक का इस्तमाल कर रही हूँ आप अगर ऐसे नमकिन बना रहे हैं तो इसमें काला नमक के नॉर्मल सफेद नमक भी यूज़ कर सकते हैं साथ में आप इसमें चाट मसाला या लाल मिर्च पाउडर भी एड़ कर सकते हैं लेकिन वरत के लिए है तो मैंने सिर्फ काली मिर्च और सिधा नमक डाला है और इसे बस एक प्लेट में मैं ट्रांसफर कर लेती हूँ यह हमारा एक तम लच्छेदार आलू का नमकीन त्यार हो चुक है आप देख सकते हैं बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही चर्पटा लच्छा लू मारा बना है आप अगर वरत में है तो इस नमकीन को खा सकते हैं अगर आपको मीठा खाने का मन नहीं है तो बस सिधा नमक डालीया और यह लच्छा लू बनाईए और मुंगफली के साथ यह ऐसे भी खाईए बहुत टेस्टी लगता है आई होप आपको ये रेसीपी पसंद आई होगी